मुझा नमस्कार में हूँ आपके साथ हुमापाल और आप देख रहे हैं धर्पुरकान नमपपन चैनल शमर्पुर्पुर्पुर्ण आपका हमारी चैनल में स्वागर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्प बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि एक युवक चंबल की और चलती ट्रेन से गिर गया है। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची तो वहाँ युवक का साला और जीरपी पुलिस पहले से मौजूद थी। जहां से पुलिस गंभी रूप से घायल युवक घंस्याम उम्रत 23 साल पुत्र बल्ले निवासी टीकमगड को लेकर अस्पताल पहुची। युवक के साल ट्रेन में मौजूद उसके साले रामकिशोर ने बताया कि वहाँ अपने जीजा घंस्याम के साथ मजदूरी करने के लिए पठान कोट एक्सप्रेस से दिल्ली जा रहा था। इसी दौरान चंबल पुल क्रॉस करते ही उसका जीजा ट्रेलिक करने के लिए गेट की ओर गया तब ही अचानक पैर्क फिसलने से वहर नीचे गिर गया। जीजा को ट्रेन से नीचे गिरते ही साले ने चैन खीच दी। ट्रेन के रुकते ही मौके पर पहुची जीरपी पुलिस को उसने हासे की सूचना दी। जिसके बाद कोटवाली पुलिस की मदस से घायल युवक को जिला अस्पताल में इलाज के लिए भरते कराया। हासे की सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस की मदस से दौनों घायलों को 108 एंबुलेंस से जिलाच के साले में ले जाये गया। एक युवक रवी की रास्ते में ही म्रत्यूख हो गई। गटना की सूचना से पैरिवार में कोहराम मच गया। युवक के साथ पहुचे उसके भाई बंटी ने बटाया कि सरिवार सुबह गौलियर जाने के लिए एक भाई को ले कर धौलपूर आ गया था। जिस बाई को बदलने के लिए उसका छोटा भाई रवी उम्रत 23 साल पुत्र कोक सिंग और चचेरा भाई जीतू उम्रत 24 साल पुत्र नरेस दूसरी बाईक से धौलपूर आ रहे थे। इसी दौरान आगरा मुंबई रास्टे राजमार की संख्या चबालिस पर सड़क किनारे खडे ट्रक में उनकी बाईक घुस गई। की जांश शुरू कर दी है। मनिया से लक्षमी नारेन भगेल की निपोस। मादिमिक शिशाबोड कक्षद दसवी में 100% परिक्षा परणाम धालपूर जिले के ग्रामिर छेत्र का एक मात्रव विध्याले श्री भगवान शिक्ष्य और संस्थान मादिमिक विध्याले भैसे नकापोरा धालपूर। हमारे यहां आपको मिलेगा नमर वन फैकल्टी जिसमें विध्याले कैंपस में ही कोचिंग वेवस्था, प्रतेक वर्ष, श्रेष्ट परणाम देने वाली संस्था, अनुभवी एवं योग्य शिक्षकों की टीम, हवादार कमरे एवं शुद्ध ठंडा पानी, वाहन विधा उपलब्द, एवं कमजोर विध्यार्तियों के लिए अलग से कक्षाएं लगाई जाती है, अड्मिशन ओपन जल्दी करें हमारा पता है भैसेने का पुरा धौलपुर, निर्देशक मुनालाल राजपोद, मोबाइल नमबर 97-9-9-3-0-6-49, व्यवस्था पक उदै सिंग राजपोद, मोबाइल नमबर 82-9-4-6-6-12, कक्षा दस्वी बारवी में अद्भुत परणाम देने वाला एक मात्र विध्याले, गोपाल प्रग्या पीट, उच्च मादमिक विध्याले, धौलपुर, नर्सरी से बारवी तक, जिसमें दोजट 23 के परिक्षा परणा परणिया 93%, आर्यन कुमार 92%, ललित कुमार 90%, लगातार 22 वर्सों से उत्तम परणाम दे रहा है। प्रवेश प्रारहम, जल्दी करें, पता, गोपाल प्रग्या पीट, उच्च मादमिक विध्याले, रजाखेडा बाईपास, उमेदी नगर, धौलपुर, निर्देशक प्रदीप शर्मा, मोबाईल नंबर 94-00-41-47 और 95-75-00-41-47 कक्षग दस्वीन, बारवा में, सौप्रतीशत परिक्षव परणाम देने वाले एक मात्र विध्याल है, आनंद पब्लिक सीनियर सेकंडरी कॉनलंट स्कूल दोलपुर, हमारे यहां मिलेगा आपको नंबर वन फेकल्टी जैसे विध्याले कैंपस में ही कोचिन वियवस्थ प्रति वर्ष श्रेश्ट परणाम देने वाले संस था, अनुभवी एवन योग्य शिक्षकों की टीम, हमारे यहां साइंस, बायो, कॉमर्स, मात्थ, एवन वहां सुबधा उपलब्ध है कमजोर विध्यार्थियों के लिए अलग से कक्षाएं लगाई जाती है, एडमेश इंदर सिल्पवार 800-588-8939 बसेडी विधायक रहेंगे दो दिन छेतर के दौरे पर राजिस्तान अनुसुचित जाती अध्यक्षेवं बसेडी विधायक खिलाडी लाल वेरवा बसेडी विधान सवा में दिनांग 10 जुलाई 23 सोमबार को छेतर के दौरे पर रहेंगे कॉंग्रेस नेता शाम सुंदर सर्मा ने बताए कि दोपर 12 बजे विधाय कारेलाई पर जन सुनवाई करेंगे दोपर 3 बजे बिजो लाल शर्मा के पिताजी रामेशवर देयाल के अकश्मिक निधन पर उनके घर पहुच कर सोक सम्वेधना व्यक्तिक करेंगे साड़ तीन वजे आंगई पुलिस चौकी से पित हुए नविन थाने का उधगाटन बसेडी विधायक खिलाडिलाल वेरवा एवं धौलपुर पुलिस अधिक्षक मनोश कुमार बाडी विधायक गिरासिंग मलिंगा एवं तमाम अधिकारियों के साथ नविन थाने का उध उधगाटन करेंगे उसके उपरांत बसेडी विधानसवा की ग्राम पंचायक नक्सोधा के गाउन नादोली में विधायक निधी से बने हुई अधाई का उधगाटन करेंगे एवं सभी ग्राम वास्यों की जन समस्याओ को सुनेंगे सरमत्रा गैंक्सा असोसियेशन के आपके द्वार कारेक्रम में पहुँच कर जन समस्याओ सुनेंगे सरमत्रा से विष्णू सोनी की रिपोर्ट धौर्पूर के गैंगिस्टर की देड़ वीगा जमीन कुर्ग उत्रप्रदेश पुलिस की कारिवाही के दोरान बाडी तहसील की राजस्व टीम रही मौजूद उत्रप्रदेश के आगरा जिले की खेरागड थाना पुलिस ने धौर्पूर के गैंगिस्टर जस्वंत गुर्जर की लाख रुपे की संपत्ति कुर्ग की है खेरागड पुलिस की धौलपूर में बदमाश की संपत्ति कुर्ग करने की यह दूसरी कारिवाही है इससे पहले 19 जून को उत्रप्रदेश पुलिस के सिपाई की हत्या के मामले में खरकपुर निवासी हे सिंग के मकान को कुर्ग किया था कोट के आदेश की पालना में शुकरवार को एडिशनल पुलिस कमिशनर आगरा के आदेश पर खेरागड पुलिस ने बाड़ी तहसिल छेत्र के सुखे का पुरा नगला दौलतिया थाना कंचनपुर निवासी कुख्याद बदमास जस्वंत गुरजर पुत्र सोवरन सिंग की करीब देड़ भीगा क्रशी भुमे को कुर्क करने की कारिवाही की किरगड पुलिस ने बताए कि कुख्याद वदमाश जस्वंत गुरजर के खिलाफ के खिलाफ किरगड थाना में साल 2017 में संगीन धाराओं में 395 बटा 412 में मामला दर्ज हुआ था इसके बाद 2019 में धा 14-1 अधिनियम गिरोह वंद और आसमाजिक किरिया कलाप निरवारन अधिनियम 1986 के तहट संपत्ति को कुर्क करने के आदेश हुए बदमाज की संपत्ति कुर्क करने की कारिवाही के दौरान बाड़ी तहसिल की राजस्व टीम इस्थानी पुलिस के साथ खेरागड की पुलिस टीम मौजुद रही पुलिस ने बताए कि बदमाज जस्वंत गोरजर के गाउं में ढोल नगाड़े के साथ खसरा नमबर 867 रखवा एक वीगा 13 विस्वा क्रिशी भूमी को कुर्क किया गया है जिसकी अनुमानित कीमत 25 लाख रुपे आखी गई है अब यहाँ संपत्ती राज्य सरकार की हो गई है 19 जून को गैंगिस्टर हैसिंग का मकान किया था कुर्क खेर अगर पुलिस ने 19 जून को गैंगिस्टर एक्ट में वांचित खरकपुर निवासी हैसिंग पुत्र सरदार सिंग गुर्जर के मकान को कुर्क किया था जिसकी अनुमानित कीमत करीब 21 लाख रुपे से जादा आखी गई थी हेसिंग नवंबर 2020 में साया थाने के सिपाही सौनुच चौदरी की हत्या के मामले में वांचित था सेंट जोसेव इंडोनेशनल स्कूल धालपूर जिले का एक मात्र सीवी एसी एलफीलेटेट विध्याले जहां सभी कक्षाएं फुली एसी और डिजिटल वोर्ड से संचालित हैं कंप्रिचर लैब, लाइब्रेरी एवं प्रतिक कक्षा कक्ष, CCTV मॉनिटिरिंग से लैस अनुभवी अध्यापक को द्वारा अध्यापन सभी अध्यापक देश के अलग-अलग जिलों से जिनके रहने की व्यवस्था विध्याले केमपस में बच्चों के लिए विध्याले के अंदर हेल्दी वातावरण यहां बच्चों को पढ़ाई के साथ-साथ उनके मैनर्ज और सेल्फ डिफेंस पर कार्य किया जाता है प्रतिक छात्र को उनकी प्रतिभा निखानी का मौका दिया जाता है फिजेक्स, केमिस्ट्री, बायोलोजी एंड कमपोजिटिव स्मार्ट लैब क्लास पीजी से टैन तक, एड्मिशन ओपन, सिवेसी न्यू डेली से सज्जालित विध्याले का पता, आशियान कॉलोनी जेल रोड धौलपुर मोबाईल नंबर 99-22-33-87 और 95-89-64-12-22 कक्षा 10 वी वारवी में 100 प्रतिशत परिक्षा प्रणाम देने वाले एक मात्र विध्याले चीनो पबलिक उच्चे मात्मिक विध्याले जाकी सेपव दालपुर हमारी यहां मिलेगा आपको नंबर वन फैकल्टी जिसमें विध्याले कैंपस में ही कोचिंग विवस्था प्रतिक वर्ष, स्रेश्ट परिणाम देने वाली सस्था, अनुभवी एवं योग्य शिक्षकों की टीम हमारी यहां साइंस, बायो, इतिहास, संस्कृत, मैथ, एवं बाहन की सुविधा उपलब्द है कमजोर विध्यातियों के लिए अलग से कक्षाएं लगाई चाती है एडमिशन ओपन जल्दी करें हमारा पता है जाकी सैपव रोड धालपुर, प्रधानचार्य गजेंद्र शर्मा मोबाइल नंबर 998367-3307 निदेशक हर्योम उपाध्याएं मोबाइल नंबर 8440917707 लगतार साथ वर्सों से दसवी बोट परिक्षा में 100% रिजल्ट देने वाला एक मात्र स्कूल संसकार पबलिक स्कूल दारा सिंग नगर दारा पैलिस के पास धौलपुर अंग्रेजी माध्यम का एक मात्र स्कूल जहां बच्चों को पढ़ाई के साथ संसकारित भी किया चाता है इस विध्याले में संगीत, स्पोर्ट्स एवं अन्य खेलों की सुभिधा एक दम निशल्क है आज ही अपने बच्चों के उजवल भविश्य के लिए शीक्र प्रवेश दिलाए हमारे विध्याले में बच्चों के लिए CCTV कैमरा, आरो वाटर और परियाप्त हवादार कक्षा कक्ष उपलब्द है चोटे बच्चों के लिए प्ले ग्रूप से UK जी तक खेल खेल में शिक्षा दी जाती है संगीत और डांस ग्लास एक दम निशल्क है अपने बच्चों को शीगर प्रवेश दिलाए निदेशक जितिंद्र कुमार शर्मा मोबाइल नंबर 94-81-81-81 और 96-64-01-24-11 आज से उपखंड शेतर के लोगों को जेलना पड़ेगा पावर कट सर्मत्रा उपखंड दुबासियों को आज से पावर कट की वज़े से वरसात के मौसम में विद्धित कटोती की परिशानी उठानी पड़ेगी वहीं लोड शेडिंग के चलते रोडेशन पद्धिती में विजली काटी जाएगी जिसमें 33 केवी सविस्टेशन सर्मत्रा में शाम 5 बजे से 6 बजे तक एवं 33 केवी बड़ा गाओं वाजिरी में रातरी 8 बजे से 9 बजे तक वही 33 केवी वरोली आंगई में रात 9 बजे से 11 बजे तक बजली बंद रहेगी सर्मत्रा सेविश्टन सोनी की रिपोर्ट राजीव गांधी ग्रामिड ओलम्पिक खेलों को लेकर मैदान तैयार सर्मत्रा उपखंडी के अंतरकत राजक्यों चमाद्मिक विध्याले धौंद सर्मत्रा में आईजित किये जा रहे राजीव गांधी ग्रामिड ओलम्पिक खेल को लेकर मैदान तैयार किया गया है वहीं इसी को लेकर खेल कूद के प्रभारी पीतम सिंग मीडा ने जानकारी देते हुए बताया कि हमारे स्कूल में खेल कूद का मैदान तैयार है जिसमें आगामी दस्तारी को आईजित होने वाले ओलम्पिक खेलों के लिए विविने खेलों की खेल कूद टीम भाग लेकी सर्मत्रासे विश्णू सोनी की रिपोर्ट जिले में सबसे ज़्यादा मेरिट देने वाला एक मात्र विध्याले शार्दे विध्यापीट एवं शार्दे कॉन्वेंड स्कूल यहां आपको मिलेगी गुर्वत्तापूर शिक्षा एवं मजबूत इंस्ट्रक्शर शामदार क्लास्रूम केवल शिक्षा ही नहीं बलकि बच्चों में संस्कार पैदा करता है जिले की चौब फैकल्टी सिर्फ शार्दे विध्यापीट में उपलब्द इस वर्ष कक्षा टैंत में अमन दुवे ने 97 परसेंट कक्षा बार्वी में तनु परिहार ने 94 परतिशत कंचन शर्मा ने 92 परतिशत सुहलिया खान ने इन 90 परतिशत अंक प्राप्तिकर जिले में चौब किया नर्सरी से कक्षा बार्वी तक हमारा पता गोशाला कोलनी धालपुर जल्दी करे एंड मिशन ओपन प्रधानाचार्य वीडी चौदरी व्यवस्थापक संग्राम पंडित मोबाइल नंबर 94 14 75 75 और 63 72 82 90 शार्दे मस्ट बाकिसर परस अब आपकी शहर धोलपुर में पहली बार लेकर आए हैं युवान फीजियो थेरेपी रिहविडाइटेशन क्लीनिक यहाँ पर कोरियन मशीनों द्वारा हाइडरा फेशियल पुरोश और महिला दोनों का किया जाता है इसको करने से महिला और पुलूस दोरों के चेहरों की चमक दब्भे जूरियां पिंपल्स आदी हड़ जाते हैं साथी फीजियो थेरेपी द्वारा हमारे यहाँ पर फॉलिस जोडों का दर्थ, कमर का दर्थ, गर्दन का दर्थ, आदी बीमारियों का सर्वाइकल का दर्थ, आदूनिक मशीनों द्वारा उपचार किया चाता है हमारे यहाँ पर एक्क्यू प्रेशर मशीन ब्वारा पूरे शरीर की जाच उपलब्द है हमारा पता है आईश्मान हास्पिटिल के बगल में घंटागर रोड धालपुर मोबाइल नमबर 7726 in Canway 6561 समय सोमबार से रविवार सोबै 9 बजे से शाम 6 बचे तक अधिक जानकरी के लिए आप हमें कॉल करें 7726 in Canway 6561 SOF में संसकार एकेडिमी ने परचम लहराया SOF National Science Olympiad NSO का शेक्षिक संगठन है जिसकी स्थापना विज्ञान गड़ित कंप्यूटर सिक्षा अंग्रेजी सामजिक अधियन सामा निग्यान और व्यवसाइक पात्थ किरमों को बड़ावाद देने के लिए किया किया है जिसके अंतरगर्द वर्ष 2022-23 में कक्षा नौभी की हिमाशी तॉमर ने इंटरनेशनल फर्स्ट रैंक और राजिस्थान जौन में फर्स्ट रैंक प्राप्त करते हुए गोल्ड मैडल जीत कर किर्ती स्थम्भ गड़ा है जिसके तहट उसे 6,250 रुपे की राशी पुरसकार स्वरू प्राप्त हुई इसके साथ कक्षा चौती से दिक्षा सिंग ने सोसल साइंस में राजिस्थान जौन में बारवास्थान और इंटरनेशनल रैंकिंग में पंदरवास्थान प्राप्त कर विध्याले को गौरवान वेत किया है इसके अंतरगत 500 रुपे का उसे गिफ्ट वाउचर प्राप्त हुआ है इसी क्रम में साइवर ओलंपियाड में दिव्यांक ने कक्षा दूसरी से राजिस्थान जौन में सत्रवी रैंकिंग हासिल की है शोसल साइस में रजिस्थान जौन की तरव से कक्षा चौती में कई बच्चों ने अपने नाम दर्ज करवाए जिनमें अनंत कौशेक अठारवास्थान, वैशनवी अगरवाल 22 वास्थान, नंदिनी चाहर 27 वास्थान रहे इंग्लिश ओलंपियाड में रजिस्थान जौन के अंतरगर तनीशी गोयल कक्षा पांशवी में 135 वास्थान तो आदित्यराज सर्मा ने कक्षा चौती से 225 वास्थान प्राप्त किया है मैस ओलंपियाड में रजिस्थान जौन से कक्षा नौबी के राघव गोयल ने 90 वास्थान, आद्विकार रजावत कक्षा चौती ने 210 वास्थान, हिमाशी तॉमर कक्षा नौबी ने 230 वास्थान, सार्थक गर्ग कक्षा चटी ने 247 वास्थान, काव्या अगरवाल कक्ष मौका मिलते ही बच्चे सदेव अपना श्रेश्ट प्रदर्शन करने को ततपर रहते हैं बसेडी विधायक की चुनाव को लेकर कॉंग्रिस ब्लॉक अध्यक्ष राम खिलाडी शर्मा ने छेत्र के गाउं गाउं जाकर मुख्य मंतरी अशोक गहलोत के द्वारा महंगाई राहत कैम्प की योजना के बारे में जागरुक किया बसेडी विधायक के द्वारा प्रभेश में किये गए कारे की चर्चा में लेकर लोगों को जागरुक किया और कॉंग्रिस पार्टी का फिर से विधायक बनाने पर जोड़ दिया किया और सभी कारे करताओं के साथ गाउं सिहोली, दादिपूरा, पत्तिपूरा, एक्का में बूद एजेंट बनाई गए और नई कारे करताओं से जनसंपर्क किया किया बसेडी ब्लोक अध्यक्षे राम खिलाडी शर्मा, पिप्राउन जिला परिसर सदस्य राजवीर सिंग जाटव ब्लोक उपाध्यक्षे उदल सिंग परमार, मंडल अध्यक्षे धनिराम कुश्वाह, सनी परमार, रामजी लाल, बूदेव शर्मा, समस्त कॉंग्रेस कारिकरताओं माजूद रहे राजिसान युवा मोहसम में 9 जुलाई तक पंजियन कराएं युवा पंकश तिवारी राजिसान युवा बोर द्वारा आयोजित के जा रहे राजिसान युवा मोहसम में पंजियन करने की अंतिम्तिथी को राज्यमंत्री सीतराम लांबा द्वारा बढ़ा कर 9 जुलाई कर दिया है राजिस्तान युवा मोहसब के जिला समन्वी एक पांकश दिवारी ने बताया कि पूर्वु में इस कारेकरम के अनुसार 5 जुलाई तक पंजियन हो रहे थे उसके बाद ब्लॉक इस्तर पर प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाना था लेकिन राजिसरकार द्वारा अधिक से अधिक युवाओं की भागिदारी सुनिशित करने हे तू राजिस्तान युवा मोहसम में पंजियन कराने की अंतिम्तिती को बढ़ा कर 9 जुलाई कर दिया है जिले के 15 से 29 वर्ष के युवा लिंक पर जाकर अपना पंजियन करवा सकते है समन्वियक तिवारी के अनुसार अवराजिस्तान की कला एवं संस्कृति को सवारने में और विलुप्त हो रही है राचिन परंपराओ कलाओ को पुनर जीवित करने के साथ साथ गायन रत्य भाशन समुह संबाद कर्टुतली नरत्य खरताल वादन सहित अनिसांस्कृतिक प्रत्यों गिताएं आयो जेत की जाएगी अतहा 15 से 29 वर्ष तक के युवा अधिक से अधिक मात्रा में पंजियन करवा कर राजिस्तान युवा महस्ताम में भागीदारी का हिस्सा ले मनियधाना शेत्र के एक शपुरा गाउं में सनिवार शाम को दो पक्षों में जमिनी विवात को लेकर लाठी बाटा जंग हो गई दोनों पक्षों के बीच हुई लाठी बाटा जंग में एक महिला सहेत पांच लोग घायल हो गए जिनने लाज के लिए चिला स्पताल में अलग-अलग वार्डों में भड़ती कराये गया दोनों ही पक्षों के घायलों को अलग अलग वार्डों में भर्टी कराने के बाद उनका डॉक्टर की देखरेक में उपचार किया जा रहा है। घायलों के साथ पोचे ग्रामिनों ने बताए कि गाओं में जमीनी विवात को लेकर सुन्दरिया और विवानी सिंग के बीच विवात चल रहा था जिस विवात के चलते शनिवार शाम को दोनों पक्ष आमने सामने हो गए। पोनम उम्रुच 26 साल पतनी सुन्दरिया को लेकर ग्रामिन अस्पताल पहुचे जहां दोनों पक्षों को प्रॉमा और सर्जिकल वाट में भरते कराये किया। पोलिस मौके पर पहुची थी जहां से घायलों को पहले ही अस्पताल पहुचाये किया। उन्होंने बताए कि मामले में रिपोर्ट मिलने के बाग आरोपियों की खिलाफ कारिवा ही की जाएगी। आमादमी पार्टी का कारिकर्टा प्रशिक्षन प्रोग्राम आयोजेत। जिसमें ट्रेनिंग और जनसंपग, जनसंबाद, प्रोग्राम, क्रमशह, बाड़ी विधान सभा के कच्छपुरा गाउं में, बसेडी विधान सभा के ग्राम पंचैत, अतरसुमा के गाउं सिहोली, राजाखेडा विधान सभा के मनिया में, धौलपुर विधान सभा के सि जस्विंदर कंडा ने धौलपुर के जिलाध्यक्ष मुवीन एहमत फारुकी और जिलापद अधिकारियों ने इस कारिकरता जनसंबाद और प्रशिक्षन के दोरान गाउं गाउं जाकर लोगों को दिल्ली एवं पंजाब की सरकार द्वारा किये जा रहे जन हित कारियों को अब गत कराने के लिए प्रेशिक्षन दिया प्रेशिक्षन के दोरान फारुकी ने बताये कि लोगों में आध्म अध्मी पार्टी के प्रती उस्साह है और लोग दिल्ली और पंजाब में पार्टी द्वारा किये जा रहे जन हित कारियों को देखते हुए गाउं गाउं थाड़ी थाड़ी से लोग जुड़ते जा रहे हैं इस कारिक्रम में सभी कारिकरता और पददिकारी मौजुद रहे कारिक्रम का संचालन दुर्गा शरण ने किया 28 वे निशुल कुछ किस्सा सिविर का होगा आयल जन बाबुलाल जैन सेवा संसान द्वारा उसके सनक्षक मद्यप्रदेश की पुलिस महा निदेशक पवन जैन के निद्रत्वों में राजाखेडा की चार ग्राम पंचायतों सिलावट और बाजना में माता सतिवाई के मंदिर पर साड़े आठ बजे से साड़े बारा बजे तक इसी प्रकार समोना और देप खेडा ग्राम पंचायत में ठाकूर वदन सिंग के चौक के समय में देड़ बजे से शाम पांच बजे तक निशुल की चिकिस्सा सिविर आय कामनाओं की दरकार रहे की और भारतिय काव्य जगत में ओज हिमाले और हिंदुस्तान के शीवशस्त कभी डॉक्टर हरियों पवार हमारे सेवा संस्तान के ध्वज वाहक रहेंगे उन्होंने राजखेडा के विकास में हमारे हर कदम को अपना अशिरवाद दिया है हम वरत यग्य में हमेशा की तरह आपकी शुपकामनाओं की आहुती की उपेक्षाह रहे की राजखेड़ जिला धौलपुर में हुए मानपता के 27 महा यग्यों की तस्वीर आप सब की नजर में हैं किसी के जक्म की मरहम दिया है अगर तूने समझ लो तुमने खुदा की झाल